राम कदम जी, वो सीधा आरोप लगा रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस जिक्र पर जो उन्होंने सहकारिता घोटाले की, सिंचाई घोटाले का जो उन्होंने भोपाल में जिक्र किया। वो कह रहे हैं कि उसी का असर है, यानी आपकी वॉशिंग मशीन में धुलने आ गए सब।
देखिए, पटना में जो विपक्ष दलों की बैठक हुई,
एग्जैक्टली।
हम्म
खैर हम उसे बैठक नहीं मानते हैं, नौटंकी मानते हैं, और उसमें एक हवा बनाने का प्रयास हुआ कि आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के सामने दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर के देश का समूचा विपक्ष साथ आ रहा है, और वो जो भी हवा बनाने का प्रयास था वो गुब्बारा था, आज पूरी तरह से तहस नहस होता हुआ सारा देश देख रहा है।
हाँ।
क्योंकि इसके जो मूल मुखिया थे, उनका जो दल था, वो दल आज पूरी तरह Maharashtra में हमारे साथ सरकार में शामिल हुआ। अब इसके मूलतः दो बिंदु हैं। यदि आप व्यक्तिगत तौर पे अजित पवार जी का अगर खुद का एक व्यक्ति विशेष आप अगर देखो तो वे डेवलपमेंट की बात करते हैं, डेवलपमेंट की विकास की बातों पर विश्वास करते हैं, और दल की सीमाओं के परे जाकर वे नेता को प्रशंसा करना, अगर कोई विकास की बात कर रहा है उसे उसकी आलोचना करना, अगर कोई गलत हो रहा है तो इस प्रकार से स्पष्ट बोलना, यह उनका स्वभाव मूलतः रहा है। और विगत नौ वर्षों में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का काम और उससे पिछले एक वर्षों में Maharashtra में जिस प्रकार से वे सत्ता से दूर रहे और शिंदे जी और फडणवीस जी जिस प्रकार से काम कर रहे हैं, इन सारी बातों को जोड़ने के बाद उन्होंने भी आज आदरणीय मोदी जी के कामों पर विश्वास दिखाया।
हम्म हम्म ठीक है, हम्म
रहा सवाल आप आपने जो कहा है कि जो
हम्म
डर है, डर।
भ्रष्टाचारों की बातों को उठाया कि यहाँ आकर कोई धुल गया, ऐसे नहीं है।
हम्म
जांच एजेंसियां काम कर रही है, वो अपना काम करेगी, पर जब देश का, राज्य का विकास एक होलिस्टिक विजन से जब हम साथ आते हैं तो पहला मुद्दा लोकतंत्र में क्या होगा, लोकतंत्र में हम सब मिलकर के विकास कैसे करें, लोकतंत्र के पायदान पर जो अंतिम व्यक्ति बैठा है उसके उत्थान की बात कैसे करें, इन बातों को हमें विशेष प्रायोरिटी देनी होगी।
ठीक ठीक, हाँ, हम्म
और उसी प्राथमिकता को लेकर के Maharashtra में आज ये शपथ ग्रहण समारोह हुआ है। और अंतिमता मैं आपको बात बता दूं कि देखो, जहां तक आंकड़ों जहां तक
हम्म राम कदम जी, मुझे तो थोड़ी सी आपकी चिंता भी हो रही है, लाइटर नोट पे कह रही हूँ, गुस्सा मत करिएगा मुझे तो, मैं तो लाइटर नोट पे कह रही हूँ, आपकी चिंता हो रही है क्योंकि रोज सुबह उठ के आप जिन अजीत पवार के खिलाफ, जिन नेताओं के खिलाफ आप वीडियो बनाते थे, आप कहाँ उनके खिलाफ वीडियो बना पाइएगा, क्योंकि अब तो आप सरकार में वो लोग शामिल।
<laughs> देखिए हम देखिए
लाइटर नोट पे कह रही हूँ, गुस्सा मत कीजिएगा, लेकिन ये काम था।
बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी में
अब ये जि, जि, जिन पर आप लोग सुबह से शाम तक आरोप लगाते थे वो सारे अब आपके साथ आ गए।
नहीं, भारतीय जन, ना ना भारतीय जनता पार्टी में सबसे पहले राष्ट्र है, उसके बाद दल है।
अच्छा, आपने कितने वीडियो बनाए थे अजीत पवार और छगन भुजबल के खिलाफ, मुझे बताइएगा कितने वीडियो बनाए?
और हमारी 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 मैं बता रहा हूं ना, आपको बता रहा हूं, आपकी किसी भी आपके किसी भी सवाल को मैं ये नहीं करूंगा, हर सवाल का जवाब दूंगा। शांति से सुने आप भी, मैं भी शांति से जवाब दूंगा। रहा सवाल, हमने कतई ये नहीं कहा कि पूर्णतः जब कोई व्यक्ति साथ में आया है तो एक मूलतः जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम होता है विचारधारा। अब विचारधारा क्या है? विकास की विचारधारा है। अजीत दादा खुद विकास के डेवलपमेंट के काम को मानते हैं। और रहा सवाल जो विचारधारा पर हम बोला करते थे, जिन विषयों पर हम आलोचना किया करते थे, वो तो बिल्कुल रहेगी, उसमें कहीं कमी नहीं आएगी। कल के दौर पर हमारे साथ रह करके कोई मंत्री अगर गलत कर रहा है तो विधायक के तौर पे किसी तौर पे।
ठीक ठीक है।